लंबे और घने बालों के लिए चाय की पत्ती में ये एक चीज़ मिलाकर इस्तेमाल करें। डॉक्टर भी देखकर हैरान हो जाएंगे कि आपने अपने बालों में क्या लगाया। तो दोस्तों, लंबे और घने बाल हर लड़की की चाहत होती है, लेकिन आजकल बालों का झड़ना एक आम समस्या हो गई है। अगर बाल ज़रूरत से ज़्यादा झड़ने लगते हैं तो चिंता की बात हो जाती है, लेकिन आप परेशान ना हो, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा रामबाण उपाय लेकर आई हूँ जिसकी मदद से आपके बालों का झड़ना एकदम रुक जाएगा। इस नुस्खे से न केवल बालों का झड़ना रुकेगा बल्कि बाल लंबे, घने और मजबूत भी होंगे। ग्रे हेयर की प्रॉब्लम से भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो किस तरह आप चाय की पत्ती का इस्तेमाल करके बालों की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं, इसके लिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है और क्या चीज़ें आपको इसमें ऐड करनी है। तो अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है चाय की पत्ती, जो कि हम भारतीय घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, बालों की ग्रोथ बढ़ाने में चाय की पत्ती तेज़ी से मदद करती है। उम्र बढ़ने के साथ ही फ्रेंड्स, हमारे बालों में कई समस्याएं बढ़ जाती हैं और बाल ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। कई लोगों के बाल ड्राई और फ्रिजी हो जाते हैं, जिससे बालों का टूटना और झड़ना शुरू हो जाता है। बाल समय से पहले ही सफ़ेद होने लगते हैं। इन तमाम समस्याओं में चाय की पत्ती आपके लिए बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। दरअसल इसमें कैटेचिन नामक एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि बालों की कई समस्याओं को दूर करते हैं। साथ ही ये ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाकर बालों की ग्रोथ को बढ़ाते हैं। बालों की चमक को बढ़ाने के साथ-साथ इसके टेक्सचर को भी बेहतर बनाता है। साथ ही ये बालों पर कंडीशनर की तरह भी काम करता है। चाय की पत्ती में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके बालों को कई तरह से फ़ायदा पहुंचाते हैं। ये आपके बालों को जड़ों से मजबूती देते हैं और बालों की ग्रोथ को बूस्ट करने में आपकी हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको यहाँ पर चाय की पत्ती ले लेनी है। हम सभी के घर में चाय की पत्ती बहुत ही ईजिली मिल जाती है। अब दोस्तों, आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर एक कोई भी बर्तन लेना है जिस बर्तन में आप इस रेमेडी को बनाना चाहते हैं। दोस्तों, आप लोगों को क्वांटिटी का पूरा ध्यान देना है और किस तरीके से आप इस रेमेडी को यूज़ करेंगे ये जानना भी बेहद ज़रूरी है। तो आपको इसमें दो चम्मच चाय की पत्ती ऐड कर देनी है। इसके बाद आपको इसमें एक गिलास भर के पानी ऐड कर देना है। अब दोस्तों, आपको इस पानी को और चाय की पत्ती को अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों, अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो आपको फटाफट से इसे रख देना है गैस के ऊपर बॉयल होने के लिए। और दोस्तों, आपको इसे अच्छे से बॉयल करना है। तब जब तक बॉयल करना है जब तक जितनी भी चाय की पत्ती का अर्क है वो पानी में अच्छे से नहीं उतर आता।
तो बहुत
बहुत ही आसान तरीके से आप इसे अपने घर पर ही बना सकते हैं। तो बस आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। इस तरीके से आपको इस पानी को चलाते जाना है और इसे अच्छे से आपको चार से पाँच मिनट बॉयल होने देना है।
जिससे इसका जितना भी अर्क होगा वो पानी में अच्छे से उतर आएगा। तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों चार से पाँच मिनट मैंने इसे अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। चेंज होने के बाद अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस पानी को आपको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ठंडा होने के लिए। और जब ये पानी ठंडा हो जाएगा तब आपको इस पानी को स्टेन कर लेना है एक स्टेनर की मदद से। अब दोस्तों आपको यहाँ पर लेना है कॉफ़ी पाउडर।
दोस्तों
तो आजकल आपने देखा होगा कि कम उम्र में ही सफ़ेद बालों की समस्या शुरू हो गई है, जिसकी वजह से लोग केमिकल वाली डाई का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इसमें एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके बालों को दोबारा से काला करने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। तो एक चम्मच भर के आपको इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड करना है, जो कि आपके बालों को काला करेगा, बालों की ग्रोथ को भी बूस्ट करेगा। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लेना है लेमन यानी कि नींबू। तो आपको यहाँ पर आठ से दस बूंदें नींबू की ऐड करनी है। दोस्तों नींबू में होता है विटामिन सी, साथ ही इसमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है जो हमारे बालों से डैंड्रफ की समस्या को दूर करता है, जमी हुई गंदगी मैल को ख़त्म करता है, जिससे हमारे बाल दोबारा से निकलना शुरू हो जाते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपना कोई भी एक फेवरेट शैम्पू लेना है और एक सैसे शैम्पू का आपको इसमें ऐड कर लेना है और इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों काफ़ी लोगों के कमेंट आते हैं कि चाय की पत्ती का इस्तेमाल करने के बाद हमारे बाल ड्राई हो जाते हैं, तो आपको मैं यहाँ पर आगे वीडियो में एक ऐसा ऑयल बताने वाली हूँ जो आपके बालों को लंबा भी करेगा और आपके बाल इससे बिल्कुल भी ड्राई नहीं होंगे, बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनी होंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें झाग बनना शुरू हो चुका है। अब हम इसको करते हैं साइड में। इसके बाद जिन लोगों को ये प्रॉब्लम हो जाती है कि उनके बाल वॉश करने के बाद बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर लेना है नारियल का तेल। तो आपको अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पर coconut oil लेना है। कोई भी ब्रांड का, अच्छे ब्रांड का आप यहाँ पर coconut oil का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच coconut oil लिया है, जिसमें मैं अब यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ एक यहाँ पर विटामिन ई का कैप्सूल। तो आप देख सकते हैं चार सौ एम जी का मैंने ईवियन विटामिन ई का कैप्सूल लिया है। इसका जितना भी ऑयल है इसमें हम सारा ऑयल ऐड कर देंगे। दोस्तों विटामिन ई आपके बालों को झड़ने से रोकता है, फ्रीजी बालों को, ड्राई बालों को की समस्या को दूर करता है, बालों की लंबाई को बढ़ाता है, बालों को झड़ने से रोकता है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है। विटामिन ई ऑयल के बारे में हम सभी जानते हैं, ये हमारी स्किन, हमारे बाल दोनों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और आप इसे अगर नारियल के तेल में मिक्स करके अपने बालों पर लगाएंगे तो आपको बहुत ही फैंटास्टिक रिजल्ट देखने को मिलेंगे।
अब आपको दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना करना है। इसके बाद आपको किस तरीके से इन दोनों रेमेडी का इस्तेमाल करना है जिससे आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो आपको सबसे पहले इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो हमने यहाँ पर ऑयल बना है इस ऑयल को आपको अपने बालों पर लगाना है। अच्छे से हल्के हाथों से मसाज करनी है, बालों की जड़ों पर लगाना है, बालों की पूरी लेंथ पर भी आपको इसका इस्तेमाल करना है।
और इस
इसके बाद दोस्तों एक घंटे तक आपको इसे अपने बालों पर लगा कर रखना है। उसके बाद ही आपको इस चाय की पत्ती के पानी से अपने बालों को धोना है। तो बिल्कुल नॉर्मल शैम्पू की तरह ही आपको अपने बालों को वॉश करना है। बस आपको करना क्या है कि पाँच मिनट तक आपको इसे अपने बालों पर अच्छे से मसाज करनी है। उसके बाद आपको सादा पानी से अपने बालों को वॉश कर लेना है।
और इस।
नुस्खे का इस्तेमाल दोस्तों आपको हफ्ते में तीन बार अपने बालों पर करना है और आप देखेंगे कि आपको तीन बार के ही इस्तेमाल से आपके बालों का झड़ना एकदम रुक जाएगा। बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनी होंगे, बालों की ग्रोथ तेज़ी से होने लगेगी, बाल मोटे और मजबूत होंगे, साथ ही सफ़ेद बाल आपके धीरे धीरे काले होना शुरू हो जाएंगे। तो बहुत ही बेहतरीन रेमेडी है और बिना पैसे खर्च किए आप अपने बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।